Hello family, welcome back to baby health and care. I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सर्दियां स्टार्ट हो गई हैं और सर्दियों के साथ ही बच्चों की प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो गई है, स्पेशली newborn baby की। ज़ीरो से थ्री मंथ के बच्चों के लिए अगर ये उनकी पहली सर्दी है तो ये उनके लिए बहुत ही टफ होता है, क्योंकि सर्दियों के दिनों में बहुत से इन्फेक्शन और वायरल फीवर होते हैं। इन्फेक्शन को छोटे बच्चे बहुत ही जल्दी से कैच कर लेते हैं because कि उनकी इम्यूनिटी वीक होती है, जिससे कि वो बार-बार बीमार पड़ते हैं और इसका सीधा असर उनकी हेल्थ पे जाता है। तो आज के इस video में हम यही जानेंगे कि हम क्या ऐसी गलतियां करते हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए, जिससे कि हमारा बेबी कम बीमार पड़े और वो हेल्दी रहे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब करना तो ज़रूर याद रखें। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली गलती है जो अक्सर हर पेरेंट्स करते हैं और वो ये करते हैं कि वो अपने बच्चों को लेयर्स में कपड़े नहीं पहनाते हैं। सर्दियों के दिनों में हमें अपने बच्चों को हमेशा लेयर्स में कपड़े पहनाने चाहिए, जिससे कि बच्चों को कोई भी प्रॉब्लम्स होने से हम बचा सकते हैं। सबसे पहले तो बच्चों को कॉटन के बनियान पहनाएं, उसके बाद उसे इनर पहनाएं, उसके बाद हाफ स्वेटर पहनाएं और फिर जाके फुल स्वेटर पहनाएं। ये बच्चों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इन लेयर्स में कपड़े पहनाने के बाद अगर बच्चे को कभी ज़्यादा गर्मी लगती है या उसे गर्माहट होती है तो हम कंफर्टेबल करने के लिए उसकी एक लेयर निकाल सकते हैं, जिससे कि बेबी भी कंफर्टेबल हो जाता है और उसकी गर्माहट थोड़ी सी कम हो जाती है और उसे ज़्यादा ठंडी भी नहीं लगती है। इसके साथ ही हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे को हमेशा पहला कपड़ा कॉटन का ही पहनाएं, जिससे कि बेबी कंफर्टेबल रहेगा। अगर आप डायरेक्ट बेबी को फुल स्वेटर पहना देंगे बिना कोई कपड़ा पहनाए हुए तो बच्चे को रैशेस होने के ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और साथ ही उन्हें अनकंफर्टेबल फील होता है। आपने भी नोटिस किया होगा कि कई बार अगर हम हाफ कपड़े पहन के फुल स्लीव्स वाले स्वेटर पहन ले तो हमें भी इचिंग होती है, इचिंग की प्रॉब्लम होती है। तो सेम फीलिंग बच्चे को भी होती है और वो अनकंफर्टेबल फील करते हैं। इसीलिए लेयर्स में बच्चे को कपड़े पहनाएं और कॉटन पहनाएं फर्स्ट लेयर, जिससे कि बच्चा कंफर्टेबल रहे। अलग-अलग प्लेसेस में ठंडी कम ज़्यादा हो सकती है, इसके अकॉर्डिंग हमें बच्चे को कितनी लेयर के कपड़े पहनाने चाहिए इस बात का ध्यान ऐसे रखें कि जितनी लेयर के कपड़े आप पहनती हैं उससे एक लेयर ज़्यादा बच्चे को कपड़े पहनाएं। इससे बच्चे को ठंडी भी नहीं लगेगी और लेयर्स की वजह से बच्चा कंफर्टेबल भी रहेगा और वो सर्दियों में सेफ रहेगा। अगला है कि छोटे बच्चों को अक्सर ठंडी छाती, सर, कान, हाथ और पैर इन जगहों से लगती है, इसीलिए इन जगहों को हमेशा कवर करके रखें। जैसे कि बच्चे को कैप पहनाएं और ऐसे फुल कैप पहनाएं जिससे कि उनके कान भी कवर हो। इसके अलावा बच्चे के हाथ और पैर को भी कवर करके रखें, पैर में सॉक्स पहनाएं। अगर बहुत ज़्यादा ठंडी है तो पहले कॉटन के सॉक्स पहनाएं और उसके बाद वुलन वाले सॉक्स पहनाएं, जिससे कि उन्हें ठंडी कम लगेगी।
सर्दियों के मौसम में बच्चों को पूरी तरीके से कवर करके रखें, उन्हें पूरे कपड़े पहनाएँ जिससे कि उनकी छाती भी ढकी हो और उनको ठंडी ना लगे। इसके अलावा रात में सोते समय बच्चों को मोटे वाले सॉक्स पहना कर ना सुलाएँ, इससे बच्चों के पैरों में स्वेलिंग हो सकती है और ये बच्चों के लिए सही नहीं होते हैं, इसीलिए रात में इसे अवॉइड करें। अगर आपका बच्चा छोटा है, ज़ीरो टू थ्री मंथ या टू मंथ्स का है, तो आप उसके लिए स्लीपिंग बैग का भी यूज़ कर सकती हैं। ये बहुत ही कंफर्टेबल होता है और इससे बेबी पूरी तरीके से अच्छे से कवर रहते हैं, उनका पैर भी कवर रहता है जिससे कि उन्हें ठंडी नहीं लगती है। नेक्स्ट है, सर्दियों के मौसम में सर्दी, जुकाम, खांसी ये तो बहुत ही आम सी बात है। अगर आपके बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी नहीं भी है तो भी हर दो से तीन दिन में आप ये दो उपाय ज़रूर करें। इससे आपके बच्चे को सर्दी, जुकाम और खांसी होने से राहत मिलेगी और बच्चा बहुत ही कंफर्टेबल रहेगा। इसमें सबसे फर्स्ट है जायफल का पेस्ट। हर दो से तीन दिन में आप जायफल का पेस्ट बनाइए और उसे बच्चे के सर पे लगाइए। पंद्रह से बीस मिनट तक उसे रहने दीजिए, फिर उसे साफ कर लीजिए। ये बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी होने से बचाता है और ये बच्चों के लिए बहुत ही इफेक्टिव भी है। नेक्स्ट है कि आप अजवाइन की पोटली बनाकर ज़रूर रखिए। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे को नाक में कंजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ऐसे टाइम पे आप अजवाइन की पोटली बनाकर बच्चे के तकिए के पास रख दीजिए, सिरहाने के पास, जिससे कि अजवाइन की खुशबू बच्चों के नाक में जाएगी और उनके बंद नाक से उन्हें राहत मिलेगी। अगला है बेबी मसाज। सर्दियों के दिनों में मसाज बेबी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। आप डेली बेबी की मसाज करें, हो सकता है तो दिन में दो बार बच्चे की मसाज ज़रूर करें। डेली मसाज करने से बेबी का ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही अच्छा होता है और उन्हें गर्माहट मिलती है, जिससे कि उन्हें ठंडी कम लगती है। अगर बहुत ज़्यादा ठंडी है तो आप इस बात का ध्यान रखें कि बेबी की मसाज हमेशा बंद कमरे में करें और हो सके तो दोपहर के टाइम पे करें, मॉर्निंग में भी ना करें और इवनिंग में भी ना करें। इस टाइम में ठंडी ज़्यादा लगती है, इसकी वजह से इस टाइम में बेबी की मसाज करना अवॉइड करें और दोपहर के टाइम में ही बेबी की मसाज करें। जब बच्चे की गर्भनाल गिर जाती है उसके बाद से आप बच्चे की मालिश करना स्टार्ट कर सकते हैं। ठंडी के मौसम में बच्चे की मालिश के लिए आप सरसों का तेल, बादाम रोगन तेल या फिर ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि बहुत से बच्चों को सरसों के तेल से एलर्जी होती है, इसीलिए आप पहले अपने बेबी पे चेक कर लें कि उसे कोई एलर्जी तो नहीं है। उसके बाद से आप इन तेलों में से कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकती हैं। नेक्स्ट है बेबी को नहलाना। बेबी का मसाज करने के बाद आधे घंटे के बाद आप बच्चे को ज़रूर नहलाएं। नहलाने के लिए आप हल्के गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें। ध्यान रखें पानी ज़्यादा गर्म ना हो और ना ही ज़्यादा ठंडा हो। ज़्यादा गर्म पानी से अगर बेबी को नहलाएंगी तो उसकी स्किन ड्राई होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इवन ड्राई हो भी जाते हैं। इसीलिए आप कोशिश करें कि हल्का गुनगुना पानी लें जिससे बेबी कंफर्टेबल रहते हैं। और आपको डेली भी नहलाने की ज़रूरत नहीं है, आप हफ्ते में दो से तीन दिन बच्चे को नहला सकती हैं। और जिस दिन आप बच्चे को नहीं नहलाती हैं उस दिन आप बच्चे को स्पंज बाथ ज़रूर कराएं। इससे जब बेबी की मसाज होती है तो स्पंज बाथ कराने से जो एक्सेस ऑयल होता है, जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है, वो निकल जाता है और बेबी ज़्यादा ऑयली नहीं रहता है, उसे ज़्यादा स्टिकीनेस, चिपचिपापन महसूस नहीं होता है। तो आप स्पंज बाथ कराएं और बच्चे को हमेशा कंफर्टेबल रखने की कोशिश करें। बच्चे को नहलाने के बाद उसे मॉइस्चराइज़र लगाना बिल्कुल ना भूलें। इससे बेबीज़ की स्किन सॉफ्ट रहती है और वे मॉइस्चराइज़र बेबी की स्किन को ड्राई नहीं होने देता है। अगला है जिसको आपको खास ध्यान रखना चाहिए कि ठंडियों के मौसम में कम से कम 20 से 30 मिनट धूप आपको अपने बच्चे को ज़रूर दिखानी चाहिए। धूप में विटामिन डी होता है जो कि बच्चे के बोन्स को स्ट्रांग बनाता है और ये बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी होती है। इसीलिए अगर आप कोशिश करें कि आप मॉर्निंग में बच्चे को 20 से 30 मिनट की धूप ज़रूर दिखाएं। अगर मॉर्निंग में पॉसिबल ना हो तो आप दोपहर में भी धूप दिखा सकती हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ध्यान रखें कि ज़रूर धूप दिखाएं, ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। लेकिन साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि आधे से पौने घंटे से ज़्यादा आप धूप में ना बैठे, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि घंटों लेडीज़ बच्चे को लेके धूप में बैठी रहती हैं, तो ये भी बच्चों के लिए सही नहीं है। ज़्यादा धूप दिखाने से बच्चों की स्किन डल हो सकती है, उनकी स्किन ड्राई हो सकती है और उनकी स्किन की रंगत में भी इफेक्ट आता है, मतलब सांवलापन आ जाता है। सो कोशिश करें कि बच्चे को ज़्यादा धूप ना दिखाएं। नेक्स्ट है, ठंड के मौसम में आप इस बात का ध्यान रखें कि अपने छोटे से बच्चे को आप अपने पास ही सुलाएं, उसे अलग ना सुलाएं, क्योंकि छोटे बच्चे को अपनी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें ठंड लगती है और वो रात में बार-बार उठते हैं। और अगर आप उन्हें अपने पास सुलाएंगी तो आपकी गर्माहट उसे मिलेगी, जिससे कि बच्चे अच्छे से सोते हैं। बच्चे को आप जहाँ सुला रही हैं उसके नीचे एक ब्लैंकेट बिछा दे, जिससे कि नीचे से उनको ठंडक ना मिले और उनको गर्माहट मिले। ब्लैंकेट से उन्हें गर्माहट मिलेगी और बच्चा बिना जागे रात भर सोएगा। इसीलिए नीचे ब्लैंकेट बिछा दे और ऊपर भी उन्हें ब्लैंकेट रखे ताकि चारों तरफ से उन्हें गर्माहट मिले। इसके अलावा आप रूम हीटर का भी यूज़ कर सकती हैं, लेकिन रूम हीटर यूज़ करने से पहले आप इस बात का ध्यान रखें कि छोटे बच्चों के साथ में आप ऑयल रूम हीटर का यूज़ करें, ये बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। नॉर्मल रूम हीटर का यूज़ ना करें, इससे बच्चे की स्किन को ड्राइनेस हो सकती है और ये बच्चों के लिए सही नहीं होता है। अगर फिर भी आपका बच्चा रात में बार-बार उठता है तो इसके लिए आप एक उपाय कर सकती हैं। दो बूंद देसी घी लेकर बच्चे के सर के आगे वाले हिस्से पर, ये हिस्से पे आप दो बूंद देसी घी लगाएं और उसे अच्छे से मसाज दें। इससे बच्चे बहुत ही रिलैक्स होते हैं और गहरे नींद सोते हैं। अगर ज़्यादा ठंड का मौसम है तो आप सुबह और शाम में बच्चों को बाहर लेके जाना अवॉइड करें। दोपहर के टाइम पर जब धूप निकलती है तब आप बच्चे को बाहर ले जा सकते हैं।
अगर आप ऐसे प्लेसेस में रहते हैं, सिटी एरिया में रहते हैं जहाँ पे ज़्यादा पॉल्यूशन है, तो ऐसे में जहाँ पे आपका बच्चा रहता है, जिस रूम में रहता है, उस रूम में आप एयर प्यूरीफायर का यूज़ कर सकती हैं, जिससे कि बच्चे को पॉल्यूशन से बचाया जा सके। तो ये थे कुछ टिप्स और कुछ इम्पोर्टेंट बातें जिससे कि आप सर्दियों के दिनों में आपके बच्चे को अच्छे से केयर कर सकती हैं, आपके बच्चे को बीमार होने से बचा सकती हैं और अपने बच्चे को सेफ रख सकती हैं। ये वीडियो आपको कैसे लगे और ये जो ट्रिक मैंने, ये जो उपाय मैंने बताए हैं, ये आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ये चीज़ों से आपके बच्चे को कितना इफेक्ट पड़ा है हमें बिल्कुल भी लिखना ना भूलें। तो I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मुझे सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप खुश रहिए और अपने बच्चों का भी ध्यान ज़रूर रखिए। Thanks for watching, bye bye.